हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार and welcome to Dhiman Rajesh Dhiman YouTube channel and Facebook page. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what is determinant of a matrix, minor and cofactors of an elements and can we find determinant for a rectangular matrix and many more. तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे determinant of a matrix. So determinant of a square matrix is what? If we have a matrix A, a square matrix of order n, then a unique number assigned to the matrix is called its determinant and is denoted by DET of matrix A or like this. So हमें एक बात याद रखनी है, only square matrices have determinants and matrices which are not square do not have determinant value. इसका मतलब ये हुआ रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स के लिए हम determinant वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। अब है what is the difference between a matrix and determinant. तो मैट्रिक्स क्या है? Matrix is an arrangement of numbers, whereas determinant is a number itself assigned to the matrix. अब determinant वैल्यू कैलकुलेट कैसे करते हैं, आइए शुरू करते हैं टू बाई टू मैट्रिक्स के साथ। सबसे पहले देखते हैं हमारे पास एक मैट्रिक्स है यहाँ पर टू बाई टू का। अब इसकी determinant वैल्यू निकालनी हो तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक determinant लिख लेंगे determinant के अंदर। और determinant की नोटेशन क्या है, या तो DET या फिर दो पैरेलल लाइंस के बीच में जो नंबर लिखे जाते हैं वो। तो यहाँ पर ये अब एक determinant बन गया। और इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, इसकी वैल्यू निकालेंगे हम यहाँ से टॉप लेफ्ट से शुरू करेंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे राइट बॉटम के साथ ऐसे। तो टू इंटू नाइन माइनस, अब यहाँ से शुरू करेंगे टॉप राइट के साथ और मल्टीप्लाई करेंगे बॉटम लेफ्ट के साथ ऐसे, बीच में माइनस लगाना नहीं भूलना है। तो माइनस के बाद फाइव इंटू सेवन कैलकुलेट करके आएगा, वही determinant वैल्यू होगी। तो टू नाइन जार एटीन माइनस सेवन फाइव jar thirty five and answer आ जाएगा हमारा माइनस सेवनटीन। और माइनस सेवनटीन जो है वही determinant वैल्यू है इस मैट्रिक्स की। ये मैट्रिक्स एक अरेंजमेंट है और determinant एक फिक्स वैल्यू है जो इस मैट्रिक्स को असाइन की हुई है। अब एक और एग्जांपल देखते हैं इसी तरह से।
अब दूसरा मैट्रिक्स है हमारे पास, ये भी टू बाई टू का है और हम जल्दी से इसको determinant में चेंज कर देते हैं। तो determinant वैल्यू ऐसे दो पैरेलल लाइंस के बीच में एट टेन फोर फाइव, और वैल्यू कैसे कैलकुलेट करनी है इसकी, determinant वैल्यू हम टॉप लेफ्ट से शुरू करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे इन दो नंबर्स को। तो एट इंटू फाइव, फिर माइनस लगाएंगे अपनी तरफ से, फिर यहाँ से राइट टॉप से और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे लेफ्ट बॉटम में, तो टेन इंटू फोर। अब दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो eight five are forty, ten four are also forty and its determinant value is zero. तो अब है थ्री बाई थ्री determinant को कैसे इवेल्युएट करते हैं। तो हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, जिस रो से इसको इवेल्युएट करना शुरू करना है, जैसे यहाँ पर पहली रो से करते हैं, ये हमारे पास ऑप्शन है, या तो हम रो बाई चलें या कॉलम बाई चलें। मैं पहले फर्स्ट रो से इसको इवेल्युएट कर सकता हूँ, सेकंड रो से भी चल सकते हैं, थर्ड रो से भी, इसी तरह से फर्स्ट कॉलम से भी, सेकंड कॉलम से भी, थर्ड कॉलम से भी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, माइनस वन पावर जिस पोजीशन पे ये एलिमेंट है, जैसे ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम है तो यहाँ पर हम लिख देंगे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम ऐसे पावर में, और उसके बाद ये एलिमेंट जिससे हम शुरू कर रहे हैं इसको इवेल्युएट करना फोर। अब इसको मल्टीप्लाई करना है हमने determinant से, कौन से determinant से, जिस रो में ये फोर है, जैसे फर्स्ट रो में है तो फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर देंगे, फर्स्ट कॉलम में है तो फर्स्ट कॉलम को भी एलिमिनेट कर देंगे। उसके बाद जो determinant बचेगा टू बाई टू, तो हमारे पास ये determinant बचेगा हमारे पास three two, three two minus two three. अब उसके बाद फिर से प्लस, यहाँ जैसे लिखा है यहाँ पर माइनस वन, तो हम भी यहाँ लिखेंगे माइनस वन पावर। अब दूसरे यहाँ पर फर्स्ट रो के दूसरे एलिमेंट की बारी आएगी जो कि है वन, उसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। और फिर यहाँ पर पावर जिस रो में और जिस कॉलम में ये नंबर है, जैसे ये यहाँ पर ये element first row second column में है तो हम यहाँ पर पावर दे देंगे first row second column. Power हमने इसको देखनी है माइनस वन पावर को। और उसके बाद जो एलिमेंट यहाँ पर होगा वही हमने यहाँ लिखा है। उसके बाद जो determinant होगा टू बाई टू का, इस एलिमेंट इस एलिमेंट की पोजीशन को जो कि है फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो उसको एलिमिनेट कर देंगे। फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर दिया, सेकंड कॉलम को एलिमिनेट कर दिया। उसके बाद जो हमारे पास टू बाई टू का determinant बच गया वो लिखना है मल्टीप्लाई करके।
अब लास्ट में हमारे पास ये एलिमेंट बच रहा है टू, तो वैसे ही लिखना है प्लस फिर माइनस वन पावर, तो ये टू जो है देखिए फर्स्ट रो में है और थर्ड कॉलम में है, तो हमने ऐसे करके पावर कर दी और यही एलिमेंट लिख दिया जो ये लिख रहे हैं हम टू। और फिर वैसे ही ये किस पोजीशन पे है, देखिए ये है first row, first row third column, तो हम फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर देंगे, थर्ड कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे, बाकी जो बचेगा वो determinant टू बाई टू का होगा और वो लिख देना है हमने ऐसे। अब ये सबको हम सोल्व कर लेंगे और यही हमारी वैल्यू आ जाएगी इस determinant की जो कि है थ्री बाई थ्री का। तो अब इसको सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए अब सबसे पहले हमने यहाँ से शुरू करना है, सबसे पहले यहाँ शुरू करेंगे तो ये है माइनस वन पावर, यहाँ से हमें मिलेगा वन प्लस वन टू, फिर आगे फोर, और जो determinant आएगा सोल्व करके वो हमने कैसे करना है, देखिए यहाँ से मल्टीप्लाई कर देना है इस नंबर को टॉप लेफ्ट से राइट बॉटम, तो थ्री इंटू थ्री नाइन आएगा माइनस, फिर यहाँ से शुरू करना है मल्टीप्लाई करना, यहाँ शुरू कर देना है राइट टॉप से लेफ्ट बॉटम तक, तो two into two minus four मिलेगा, लेकिन माइनस तो एक पहले से ही आता है यहाँ पर, तो हम ऐसे लिख देंगे माइनस फोर। अब इसकी बारी आएगी, ये आएगा प्लस, फिर माइनस वन की पावर यहाँ है वन प्लस टू तो थ्री हो जाएगा, आगे है वन तो वन लिख देंगे, और फिर determinant वैल्यू सोल्व करके तो यहाँ से शुरू करेंगे टॉप लेफ्ट से उसके सामने डायगोनल जीरो इंटू थ्री तो जीरो आएगा, फिर माइनस इस नंबर के साथ यहाँ मल्टीप्लाई करना है टू इंटू वन टू आएगा। अब यहाँ प्लस माइनस वन की पावर, यहाँ से हमें पावर मिलेगी फोर, और जो एलिमेंट है टू वैसे मल्टीप्लाई कर देना है, और फिर यहाँ से determinant को सोल्व करना है तो यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे diagonally, zero into minus two zero आएगा, फिर माइनस अपनी तरफ से इस थ्री नंबर के साथ यहाँ वन को मल्टीप्लाई करना है तो माइनस थ्री। अब इस सारे को हम सोल्व करके आंसर कैलकुलेट करेंगे। तो माइनस वन की पावर टू, जब माइनस वन की पावर इवन होती है तो हमें यहाँ से प्लस मिलता है, तो ये प्लस लिखा मतलब फोर इंटू प्लस वन फोर बचा। अब फोर माइनस माइनस फोर है तो नाइन माइनस माइनस फोर है तो ये आएगा नाइन प्लस फोर, यहाँ से हमें मिलेगा थर्टीन। आगे यहाँ प्लस है, फिर माइनस वन की पावर थ्री, तो माइनस वन की पावर थ्री का मतलब माइनस ही मिलेगा और माइनस से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आएगा। अब जीरो माइनस टू से हमें माइनस टू मिलेगा, फिर प्लस अब यहाँ माइनस वन की पावर फोर है तो वन मिलेगा प्लस का, और टू है तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, और यहाँ से माइनस थ्री ही रहेगा, तो यहाँ से मिलेगा थर्टीन फोर जार फिफ्टी टू, यहाँ से minus into minus two into minus one plus two आ जाएगा, और यहाँ से माइनस सिक्स मिलेगा। और जब लास्ट में फिफ्टी फोर माइनस सिक्स, तो फिफ्टी फोर माइनस सिक्स आएगा फोर्टी एट, और ये इसकी determinant वैल्यू होगी इस determinant की फोर्टी एट। अब आगे है हमारा minor and cofactor of an element. जो भी determinant दिया जाता है उसके अंदर जो एलिमेंट हैं उनके हम Minor और Cofactor निकालेंगे। और Minor को हम नोटेशन देते हैं एम के साथ एंड Cofactor को नोटेशन दे सकते हैं हम सी के साथ। और साथ में यहाँ पर आई जे मतलब किस एलिमेंट का Minor निकाल रहे हैं हम या किस एलिमेंट का Cofactor निकाल रहे हैं। आई का मतलब है आई रो, जे का मतलब है जेथ कॉलम। तो एम आई जे का मतलब है कि जो element ith row and jth column पे है उसका Minor, उसका Cofactor निकालेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे Minor होता क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। So minor of an any element is obtained by evaluating the determinant obtained from deleting the row and column in which that particular element is lying. जैसे यहाँ पर अगर हमने इस टू का Minor निकालना हो तो हम क्या करेंगे, इस रो और कॉलम को जिसमें ये लाई कर रहा है, ये फर्स्ट रो में लाई कर रहा है तो हम फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर देंगे, फर्स्ट कॉलम में है तो उसको भी डिलीट कर देंगे, और उसके बाद जो बचेगा उसको हम सोल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर ये वन बाई वन का एक determinant बचा है और जो होती है वैल्यू टू, या इसके लिए टू आएगा, तो वही हमारा Minor आएगा। इसी तरह से मैं दूसरे एलिमेंट के लिए कैलकुलेट करता हूँ। तो यहाँ पर इस एलिमेंट के लिए इस टू का ये सेकंड रो सेकंड कॉलम पे है, तो हम सेकंड रो सेकंड कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे। हमारे पास बचेगा एक determinant वन बाई वन का जिसकी वैल्यू यही है। तो इस एलिमेंट का determinant, इस एलिमेंट का Minor टू आया और इस एलिमेंट का Minor भी टू आया। अब हम दूसरे जो एलिमेंट बचे हैं उनके बारे में कैलकुलेट करके देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस एलिमेंट का देखते हैं तो ये है फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, हम फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम एलिमिनेट हो गया तो हमारे पास बचा थ्री, और फोर का Minor आया हमारे पास थ्री और determinant थ्री, तो थ्री की वैल्यू थ्री रही।
और ये है एम, पोजीशन कौन सी है इसकी एलिमेंट की, एम वन वन, इसका हमने निकाला था two, M one two, M one two ये है four, first row second column इसका निकलेगा ये देखिए सामने वाला थ्री। इसी तरह से M two one second row first column ये थ्री, तो इसका फोर निकलेगा सामने वाला एलिमेंट। और एम टू टू इसका हम निकाल चुके हैं, इसके सामने टू। अब Cofactor क्या है? Cofactor भी जैसे Minor निकालते हैं वैसे ही निकालेंगे, सिर्फ फर्क होगा कि वहां पर मैग्नीट्यूड वही रहेगा या चेंज हो जाएगा। तो Cofactor ऐसे है minus one power I plus J into M I J, मतलब किसी एलिमेंट का Cofactor बराबर होता है minus one power I plus J, I position of the element in ith row, मतलब आयथ रो कौन सी है और जेथ कॉलम पे जो एलिमेंट है उसकी पावर दे देंगे और ऐड कर देंगे, तो यहाँ पर और एम Minor के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। Minor और Cofactor में सिर्फ इतना ही फर्क होगा, या तो दोनों बराबर होंगे या दोनों में सिर्फ माइनस का फर्क हो सकता है। अब हम थ्री बाई थ्री के determinant में Minor और Cofactor कैसे निकालते हैं वो देखते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। अब मैंने एक determinant लिया है थ्री बाई थ्री का और यहाँ पर इसके सभी एलिमेंट्स जो हैं उसका Minor निकालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसका एम वन वन पोजीशन पे जो एलिमेंट है, तो एम वन वन पोजीशन पे एलिमेंट है वन और उसका Minor क्या होगा, हम ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में है तो हम फर्स्ट रो के एलिमेंट और फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट को एलिमिनेट कर देंगे। उसके बाद जो determinant बचेगा उसको सोल्व करेंगे। तो उसके बाद हमारे पास ये determinant बचेगा टू बाई टू का, जीरो माइनस फाइव फाइव जीरो, और जब इसको सोल्व करेंगे तो ऐसे जीरो इंटू जीरो फिर minus minus five into five, तो minus five into five twenty five आएगा माइनस का, लेकिन माइनस पहले से है तो ये ट्वेंटी फाइव प्लस का हो जाएगा। और ये आ गया एम वन वन पोजीशन पे ये एलिमेंट का Minor ट्वेंटी फाइव। अब हम इसका निकालेंगे तो ये कौन सी रो है, फर्स्ट रो में, तो फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर दिया, सेकंड कॉलम में है तो सेकंड कॉलम को एलिमिनेट कर दिया। हमारे पास ये determinant बचेगा माइनस थ्री, ये देखिए, फिर माइनस फाइव, फिर यहाँ से टू, जो बचेगा वो determinant लिख देंगे और उसको सोल्व कर लेंगे। तो यहाँ minus three into zero zero मिलेगा, फिर minus minus five into two minus ten, ऐसे तो ये बन जाएगा प्लस टेन, और यहाँ पर एम वन टू की वैल्यू आ जाएगी टेन। अब इसका देखते हैं आगे।
अब इसका देखेंगे, ये है फर्स्ट रो लास्ट कॉलम या थर्ड कॉलम, तो फर्स्ट रो को एलिमिनेट कर दिया, थर्ड कॉलम को एलिमिनेट कर दिया, हमारे पास ये determinant बचा, तो इसको लिख देते हैं minus three zero two five, और इसको सोल्व करना हो तो minus three into five minus fifteen minus two into zero, ऐसे जीरो इंटू टू तो जीरो आ गया, माइनस फिफ्टीन वैल्यू आ गई, हमने माइनस फिफ्टीन लिख दिया। अब हम सेकंड रो के एलिमेंट को माइनस थ्री का Minor निकालेंगे, तो माइनस थ्री सेकंड रो में है, सेकंड रो को एलिमिनेट कर दिया, फर्स्ट कॉलम में है, फर्स्ट कॉलम को एलिमिनेट कर दिया, बाकी जो बचेगा तो बाकी बचेगा यहाँ पे एक determinant टू बाई टू का, जिसकी फर्स्ट रो है थ्री माइनस टू और सेकंड रो बनेगी फाइव जीरो, तो ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो जीरो माइनस टेन यहाँ से है, लेकिन माइनस टेन का प्लस टेन बन जाएगा, क्योंकि three into zero minus minus two into five तो प्लस टेन बनेगा, प्लस टेन लिख दिया मैंने। अब जो बीच का एलिमेंट है यहाँ पर टू टू पोजीशन पे, इसका determinant निकालेंगे तो इसका determinant सेकंड रो को एलिमिनेट करके सेकंड कॉलम को एलिमिनेट करके मिलेगा, तो वो आएगा हमारे पास one minus two two zero, और यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा प्लस फोर, और ये फोर लिख दिया। अब सेकंड रो के थर्ड एलिमेंट का, तो ये एलिमेंट है वो, और ये सेकंड रो में है, एलिमिनेट कर दिया, सेकंड कोल थर्ड कॉलम को भी एलिमिनेट कर दिया, हमारे पास बचेगा वन थ्री टू फाइव, और जब इसको सोल्व करेंगे तो वन इंटू फाइव फाइव मिलेगा, minus three into two six, तो फाइव माइनस सिक्स हमें मिलेगा माइनस वन, और हमने यहाँ पर लिख दिया माइनस वन। इसी तरह से थर्ड रो का भी कैलकुलेट किया जा सकता है। आप देखिए थर्ड रो का पहला एलिमेंट ये है, तो ये और ये एलिमिनेट हो जाएगा, three into five minus five minus fifteen और जीरो, तो माइनस फिफ्टीन ही मिलेगा यहाँ से। अब इस एलिमेंट को देखेंगे तो ये फाइव एलिमेंट जो है इसको, तो ये है लास्ट रो एलिमिनेट हो गई क्योंकि ये लास्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है, तो हमारे पास बचेगा one into minus five minus five होगा, फिर माइनस टू इंटू थ्री तो minus six, minus five minus six minus eleven मिलेगा। और उसके बाद लास्ट एलिमेंट जो है, तो लास्ट एलिमेंट है हमारे पास जीरो, ये थर्ड रो में है, थर्ड कॉलम में है, एलिमिनेट करके वन इंटू जीरो जीरो मिलेगा, फिर माइनस माइनस अपनी तरफ से नाइन का प्लस नाइन बन जाएगा ऐसे, तो ये थर्ड रो के एलिमेंट्स आ गए। अब हम Cofactor निकालेंगे, तो Cofactor और Minor में सिर्फ थोड़ा सा फर्क है, हमें ये पता करना है कि यहाँ पर माइनस इसके सामने लगेगा या नहीं लगेगा, और वो कैसे डिसाइड करना है, हमने सबके साथ माइनस वन पावर जो इनके साथ लिखा हुआ है उसको ऐड कर देना है। जैसे यहाँ पर one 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 two one three, तो मैं पहले एलिमेंट का निकालता हूँ वन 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 प्लस वन, तो यहाँ पर आएगा प्लस, इसका मतलब ये इसका Cofactor भी बराबर होगा। अब दूसरे में, क्योंकि दूसरे में प्लस टू लिखना पड़ेगा मेरे को यहाँ पर, माइनस वन पावर यहाँ पर वन टू है तो वन प्लस टू, तो ये माइनस वन मिलेगा। इसका मतलब इसका Cofactor आएगा माइनस टेन। यहाँ से वन प्लस थ्री फोर मिलेगा, तो इसका मतलब इसका Minor वही रहेगा जो Cofactor और Minor सेम रहेंगे, ये और ये सेम रहेंगे। यहाँ पर देखते हैं सेकंड रो के, तो two plus three, two plus one three बनेगा, तो थ्री ओड नंबर होता है और ओड का मतलब यहाँ पर माइनस आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ये टू प्लस टू फोर है, फोर इवन नंबर होता है और इवन नंबर में चेंज नहीं होगा तो यहाँ पर फोर ही रहेगा। यहाँ लास्ट एलिमेंट देखेंगे सेकंड रो का, two plus three five, five odd number है और ओड के लिए चेंज हो जाएगा, माइनस वन का प्लस वन आ जाएगा। हम लास्ट रो में देखते हैं तो लास्ट रो के एलिमेंट, तो लास्ट रो के element three plus one four even number है, मतलब वही रहेगा, वैसे कॉलम भी वही रहेगा जैसे हमने यहाँ पर लिखा था Cofactor, ये Cofactor है। और यहाँ पर थ्री प्लस टू माइनस है तो माइनस में चेंज हो जाता है, तो ये इसका Cofactor आएगा प्लस इलेवन, प्लस इलेवन। यहाँ पर three plus three six even number है, इवन नंबर के लिए वही रहेगा Cofactor. एक शॉर्टकट है जो आपको याद रखना है, किन किन एलिमेंट का Minor और Cofactor बराबर होगा। अब देखिए मैं एक रोम्बस ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से इन एलिमेंट जो हैं जो मैंने सर्कल किए हैं, इन एलिमेंट को छोड़ के बाकी सभी एलिमेंट का Minor और Cofactor बराबर होगा। देखिए यहाँ से एक ऐसे ये रोम्बस बनती है, तो जो एलिमेंट यहाँ पर जो वर्टिसेस हैं इसके, उनके Minor और Cofactor बराबर नहीं होंगे, बाकी सबके बराबर होंगे। अब हम इस determinant को सोल्व करेंगे with the help of cofactor. तो हम क्या करेंगे, किसी भी रो को चूज कर लेंगे और उसके रो के एलिमेंट को उसके Cofactor के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह से मैं यहाँ पर चूज कर रहा हूँ सेकंड रो को। हम किसी भी रो या किसी भी कॉलम के साथ determinant को सोल्व कर सकते हैं। मैं सेकंड रो के साथ चूज कर रहा हूँ। तो देखिए इसको कैसे सोल्व करना है। सबसे पहले जो एलिमेंट है वो लिखा और उसको मल्टीप्लाई कर दिया उसके Cofactor के साथ, तो ये उसकी पोजीशन है टू वन, तो टू वन के साथ। अब प्लस ये एलिमेंट लिखा दूसरा जीरो, यहाँ जो भी एलिमेंट होगा और उसके Cofactor के साथ, तो ये पोजीशन है टू टू, उसकी पोजीशन Cofactor के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। प्लस फिर ये लास्ट एलिमेंट, इसकी पोजीशन है टू थ्री, तो पहले एलिमेंट लिखा फिर उसके Cofactor के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। और यही हमारा जो सोल्व करके या कैलकुलेशन करके आंसर आएगा, यही इसकी determinant वैल्यू होगी। इसकी टू वन वन पोजीशन का जो Cofactor होगा वो कैसे निकालेंगे, एलिमेंट ये है तो Cofactor निकालने के लिए जिस रो में एलिमेंट होता है उसको और जिस कॉलम में है उसको एलिमिनेट कर देते हैं। तो थ्री इंटू जीरो, हम पहले determinant लिख लेते हैं थ्री, फिर ये माइनस टू मिलेगा, ऐसे थ्री फिर माइनस टू फिर ये फाइव फिर जीरो, फाइव जीरो। और जब इसको सोल्व करेंगे तो three into zero minus five into minus two, तो यहाँ से हमें मिलेगा टेन प्लस का। अब यहाँ से देखते हैं दूसरे नंबर का, ये जीरो है, इसका Cofactor क्या आएगा, तो इसका कैसे आएगा देखिए, ये है सेकंड रो में, इसको एलिमिनेट कर दिया, सेकंड कॉलम में है। उसके बाद जो determinant बचेगा तो determinant बचेगा वन माइनस टू, जो एलिमेंट होंगे ऐसे, फिर टू जीरो टू जीरो, और सोल्व करेंगे तो वन इंटू जीरो जीरो मिलेगा, minus two into minus two minus four, तो ये माइनस पहले से है प्लस फोर बन जाएगा, तो ये वैल्यू आएगी प्लस फोर। अब थर्ड एलिमेंट ये, तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तब क्या आएगा देखिए, ये है सेकंड रो, तो सेकंड रो को एलिमिनेट कर दिया, कॉलम है थर्ड, तो थर्ड कॉलम को एलिमिनेट कर दिया। अब जो determinant बचेगा वन थ्री, तो वन थ्री फिर टू फाइव टू फाइव। अब जब इसको सोल्व करना है तो वन इंटू फाइव फाइव मिलेगा, माइनस थ्री टू जार सिक्स, तो माइनस वन मिलेगा। अब हम ये वैल्यू लिख लेते हैं यहाँ पर, minus three into C two one, C two one आएगा हमारा टेन, हमने कैलकुलेट करके रखा है, और जीरो से टू टू, अगर यहाँ जीरो नहीं होता तब हमने मल्टीप्लाई करना था इसके साथ, तो ये आएगा zero into four plus minus five है यहाँ पर, इंटू ये यहाँ से आएगा सी टू थ्री, ये सी टू थ्री हमने जो Cofactor है इस एलिमेंट का फाइव का उसके साथ, तो माइनस वन है, माइनस वन। फिर जब सोल्व कर लेंगे तो माइनस थर्टी प्लस फाइव हमें मिलेगा माइनस ट्वेंटी फाइव, और ये इसका माइनस ट्वेंटी फाइव ही determinant वैल्यू होगी। और यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है, जब हम determinant सोल्व करते हैं तो दूसरी बार जब माइनस करना है, जैसे यहाँ हमने इस एलिमेंट का Cofactor निकालना हो तो हम इसको एलिमिनेट कर देंगे, थर्ड रो को और फर्स्ट कॉलम को भी, और फिर जो हमारे पास ये determinant बचेगा इसको सोल्व करना है, तो ये determinant बचेगा three into minus five, three into minus five, फिर माइनस लगाना नहीं भूलना है अपनी तरफ से, और उसके बाद यहाँ से शुरू करना है मल्टीप्लाई, माइनस टू फिर इंटू यहाँ, और जो एलिमेंट यहाँ होगा उसको मल्टीप्लाई करना है, ये माइनस अपनी तरफ से लगाना है, तो माइनस फिफ्टीन फिर जीरो आ जाएगा, तो ये माइनस फिफ्टीन रहेगा।
तो स्टूडेंट्स, अगर किसी determinant की वैल्यू जैसे यहाँ से माइनस फाइव आती है तो हमने माइनस फाइव का प्लस फाइव नहीं करना है, ये माइनस फाइव का माइनस फाइव ही रखना है क्योंकि यही इसकी वैल्यू है। हमने ये नहीं सोचना कि माइनस फाइव का मतलब ये एब्सोल्यूट वैल्यू है, ये एक नोटेशन है। Minus five means minus five. एक बात आपने और याद रखनी है कि determinant अगर हम किसी रो से करें या फर्स्ट रो से करें, सेकंड रो से करें, थर्ड रो से करें या फर्स्ट कॉलम से, सेकंड कॉलम से या थर्ड कॉलम से, हर बार determinant की वैल्यू सेम ही रहेगी, चेंज नहीं होगी, चाहे आप किसी रो या किसी कॉलम से एक्सपेंड करें। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है Cofactor एंड Minor के बारे में। Minor और Cofactor में ये रिलेशन है, C I J is equal to minus one power I plus J into minor of that element. अब Minor और Cofactor कभी बराबर हो सकते हैं, कभी बराबर नहीं होंगे। अगर बराबर होंगे, अगर बराबर नहीं होंगे तो सिर्फ माइनस का फर्क होगा। जैसे किसी एलिमेंट का Minor माइनस सेवन आया तो उसका Cofactor भी माइनस सेवन आ सकता है, या फिर माइनस सेवन आया तो उसका Cofactor सिर्फ प्लस सेवन होगा और इसके सिवाय कुछ रिलेशन नहीं होगा। माइनस सेवन का प्लस सेवन या प्लस सेवन का माइनस सेवन, या फिर बराबर होंगे। अब एक शॉर्टकट है जो आपको याद रखना है, किन किन एलिमेंट का Minor और Cofactor बराबर होगा। अब देखिए मैं एक रोम्बस ड्रॉ करता हूं, यहाँ से इन एलिमेंट जो हैं, जो मैंने सर्कल किए हैं, इन एलिमेंट को छोड़ के बाकी सभी एलिमेंट का Minor और Cofactor बराबर होगा। देखिए यहाँ से एक ऐसे ये रोम्बस बनती है, तो जो एलिमेंट यहाँ पर जो वर्टिसेस हैं इसके, उनके Minor और Cofactor बराबर नहीं होंगे, बाकी सबके बराबर होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने सीखा what is determinant of a square matrix और रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स का determinant वैल्यू नहीं निकल सकता है, minor and cofactor of elements और relation between minor and cofactor of elements. आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा ही लगा है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। अगर आपने ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देखा है तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।